तो दोस्तों ये बात तो आप लोग जानती हो कि भाई हमारे बॉलीवुड में एक प्रथा काफी सालों से चलती आ रही है कि भाई कोई भी फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होने से पहले उसका एक स्पेशल स्क्रीनिंग किया जाता है भाई सिनेमा घरों में एक दिन पहले रात को। और इस स्पेशल स्क्रीनिंग में किनको आने का न्योता मिलता है तो भाई बॉलीवुड के बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज को और उसके साथ कई सारे लीडिंग, अ, मीडिया हाउसेस के, अ, उन पत्रकारों को जो कि भैया फिल्मों के बारे में अपना ज्ञान लोगों को बांटते हैं। तो भाई ये लोग कई सालों से ये काम करते आ रहे थे कई सारी कंपनीज के लिए कि भाई उनके द्वारा उनको जब समोसा, इडली, वड़ा और उसके साथ ना जाने नाश्ते में क्या-क्या मिल जाता था तो वो उसका कर्ज वो अपने कलम से अदा करते थे। ये बात बताते हुए कि भाई ये फिल्म तो बहुत अच्छी है, इस फिल्म को देखने आप लोग जाइए सिनेमा घरों में। और वो सिलसिला कब तक चलता था? एक हफ्ते तक। एक हफ्ते में प्रोड्यूसर मालामाल, उसके बाद जनता चाहे कितना भी करे बवाल, उससे किसी भी प्रोड्यूसर को कोई फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन भाई जब से जेन्युइन रिव्यूअर पैदा हो गए और वो देश के कोने-कोने से अपना रिव्यू पब्लिक के माध्यम से लोगों तक पहुंचाना शुरू किए कि भाई एक विरोधाभास हमें लीडिंग मीडिया हाउस और लोकल मीडिया हाउस में देखने को मिलने लगी कि भाई लीडिंग मीडिया हाउस तो भैया इस फिल्म को लेकर इतनी अच्छी अच्छी बातें कह रही है, लेकिन पब्लिक के ओपिनियन भैया जेन्युइन लोगों के द्वारा कुछ अलग ही हम लोगों के सामने आ रहा है। तो भाई ये खिलवाड़ क्यों हो रहा है, क्यों जनता को इस तरीके से मिसगाइडेड करने की कोशिश की जा रही है? और इसी विरोधाभास की वजह से एक आवाज उठने लगी थी कई सारे मीडिया हाउसेस को लेकर कि भाई ये लोग समोसा क्रिटिक्स हैं मेरे भाई, इनकी जुबान से आप कभी भी बुरी बातें किसी भी फिल्म को लेकर सुन ही नहीं सकते हो। और इसका फल क्या निकला तो भाई लीडिंग मीडिया हाउसेस के जितने भी रिव्यूज लोगों के सामने आते हैं, लोगों ने उसे देखना छोड़ दिया। और उसके बाद से ही भाई जो लोकल मीडिया हाउसेस जो हैं, जो कि भैया कुछ लोगों के द्वारा चलाए जा रहे हैं रिव्यू वर्ल्ड के लिए, उनके रिव्यूज को पब्लिक का सपोर्ट मिलना चालू हुआ। तो भाई अब इस तरह का इवेंट कराने के लिए किसी भी प्रोडक्शन हाउस को खर्चा करना पड़ता है भाई, सिनेमा हॉल को बुक करना पड़ता है, वहां पर सारा चीज अरेंज करना पड़ता है, समोसा, वड़ा, पाव, ना जाने नाश्ते में क्या-क्या मंगाना पड़ता है, और उतना खर्चा उठाएगा कौन। उसके बाद भैया सौगात भी देनी पड़ती है कि भाई अच्छा लिखना, अच्छा लिखना। तो अब ये परंपरा जो है वो Karan Johar बंद करने जा रहे हैं। Karan Johar ने ये बात क्लियर कर दी है कि भाई आज तक मेरे मीडिया के मित्रों ने जो मेरी मदद की है, मुझे जो इस मुकाम तक पहुंचाया है अपने अथक प्रयास से, अपने कलमों के माध्यम से, उसके लिए उनका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब से मैं आगे इनकी मदद नहीं लूंगा, अब मैं सब कुछ जनता के ऊपर छोड़ दूंगा। जनता जो कहेगी मेरी फिल्म के बारे में, जनता ही जनार्दन है और जनता की ही बात को मानकर मैं मानूंगा कि भाई मेरी फिल्म अच्छी है या बुरी है। अब ऐसा क्यों हो रहा है मेरे भाई?
तो इसका कारण ये है कि भाई इन दिनों Karan Johar की एक फिल्म Jigra सिनेमा घरों में रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है, जो कि 11 अक्टूबर को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है। और उस फिल्म को लेकर जो हाइप बना हुआ है ना, उसको हम लोग हाइप नहीं कहेंगे मेरे भाई, यानी कि काफी मेहनत करने के बावजूद भी Jigra ऊपर आ ही नहीं पा रही है मेरे भाई। अब Jigra के साथ में जो सबसे बड़ी समस्या हो गई है वो ये हो गई है कि भैया ये फिल्म तीन फिल्मों के बीच में आकर फंस गई है। दो फिल्में साउथ की है और एक फिल्म खुद बॉलीवुड की है। और भाई इन चारों फिल्मों के साथ जब आपस में बॉक्स ऑफिस पर मुकाबला होगा तो यहां पर भारी पड़ेगा कौन। अब देखिए यहां पर दो फिल्मों को लेकर एक बात तो साफ हो गई है कि भैया इन दोनों फिल्मों को भैया बॉलीवुड के मार्केट में भी जबरदस्त शो काउंट मिलने वाला है, यानी कि स्क्रीन काउंट इस बार अपने मन मुताबिक Karan Johar हासिल नहीं कर पाएंगे। और भाई इन चारों फिल्मों की अगर हम लोग बात करें तो भैया इन चारों फिल्मों में अभी जो फिल्म टॉप पोजीशन पर है वो फिल्म है Martin, जिसको बुक माई शो पर अभी तक दो लाख अंठावन हजार दो सौ लोगों का सपोर्ट मिला है इंटरेस्ट के माध्यम से। उसके बाद भैया इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है रजनीकांत की आने वाली मच अवेटेड फिल्म वेट्टायन, जिसको लेकर ये जानकारी हम लोग के सामने आई है भैया इस फिल्म को भी बुक माई शो पर एक लाख पैंतालीस हजार पांच सौ लोगों का सपोर्ट मिला है। और भाई ये फिल्म भी Hindi लैंग्वेज में रिलीज होगी। और उसके साथ भैया Martin को लेकर ये जानकारी तो ऑलरेडी हम लोग के सामने आ गई है कि भैया ये फिल्म पैन इंडिया के तहत सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है। और भाई Martin का बस तो बहुत ही स्ट्रांग है। तो भाई इन दोनों फिल्मों का जब मार्केट वैल्यू बहुत ही स्ट्रांग बना है तो आप समझ लीजिए कि भाई बॉलीवुड की आने वाली बाकी इन दो फिल्मों को किस तरह का सपोर्ट मिलेगा। तो भैया उसका जीता जागता उदाहरण हमें ये देखने को मिल रहा है कि भाई Jigra को अभी तक बुक माई शो के साइट पर जो अभी इंटरेस्ट मिला है ना मेरे भाई, वो आंकड़ा केवल बावन हजार तीन सौ का है। और अगर हम लोग बात करें भैया विक्की और विद्या के वो वाले वीडियो की, तो भैया इसको भी बीस हजार सात सौ लोगों का ही सपोर्ट मिला है इंटरेस्ट में। यानी कि भाई Jigra जो है वो अभी भी लोगों के दिलो दिमाग पर नहीं पहुंच पाई है। और लोगों के दिलो दिमाग तक इस फिल्म को लाने के लिए भाई बातें यही कही जा रही है कि भाई ये फिल्म भाई और बहन की एक ऐसे अटूट रिश्ते वाली कहानी को सिनेमा घरों में लेकर आएगी, जिसके माध्यम से भाई एक इमोशनल ड्रामा आपको सिनेमा घरों में देखने को मिलेगा बेहतरीन एक्शन सीक्वेंस के माध्यम से। यानी कि भैया Jigra को लेकर यह बात कही जा रही है कि इस फिल्म का एक्शन जो है वो आउट ऑफ द बॉक्स है। नो डाउट ट्रेलर में हमें यह बात देखने को मिली है कि Jigra में भैया जबरदस्त लेवल का एक्शन है, लेकिन एक्शन के मामले में वेट्टायन और Martin के सामने ये फिल्म कितना टिकेगी। खासतौर पर मैं बात करूंगा Martin की, क्योंकि भैया Martin को लेकर जो बज बना हुआ और इस फिल्म का जो एक्शन है वो आउट ऑफ द बॉक्स है मेरे भाई। और इस फिल्म ने अपना बज तो भैया पिछले दो साल से बना रखा है और इस फिल्म का इंतजार तो दर्शक बहुत ही बेताबी से कर रहे हैं। तो भाई अब करे तो क्या करे Karan Johar। Karan Johar ने ये नया स्टैंड लिया है अपने आने वाली फिल्मों को लेकर कि भैया अब से हम प्री रिव्यू नहीं करेंगे मेरे भाई, प्री रिव्यू नहीं करेंगे, हम सीधा अपनी फिल्मों को जनता के बीच में लेकर जाएंगे और वहां से जनता का ओपिनियन लेंगे कि भाई देखो सब कुछ आपके हाथों में हम लोगों ने दे दिया है, हमने ये फिल्म बनाई है, अगर आपको अच्छी लगती है तो आप अपना ओपिनियन, जेन्युइन ओपिनियन हमारे फिल्म के लिए दे, ताकि ऑडियंस तक एक जेन्युइन ओपिनियन आपके ही द्वारा से पहुंचे, जिसको देखकर ऑडियंस ये बात बोले कि भैया एक पब्लिक ने, एक आम पब्लिक ने अगर इस फिल्म को लेकर ये बात कही है तो हमें इस फिल्म को देखने जाना चाहिए सिनेमा घरों। तो भाई समोसा क्रिटिक्स के लिए तो ये दुखद खबर है भाई कि उनके मतलब क्या कहते हैं ना, फ्री में समोसा चाय कॉफी मिल जाता था यार, उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि viral junction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइए।